हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप? आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल more creative पर स्वागत है। ऐ जाने खबर अपने एमपी की। तीन बड़े अपडेट हैं आपके काम के। पहला Mansoon Update, प्रदेश के 11 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट दिया है मानसून वैज्ञानिकों ने। और वहीं पर दूसरी बड़ी खबर मोटर व्हीकल एक्ट को लेकर के है। मुख्यमंत्री कमलनाथ ने केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी से अपील की है कि चालान राशि पर पुनर्विचार करें ताकि देश की जनता हो या फिर राज्य की जनता हो, उनको चालान भरने में थोड़ी सहूलियत हो सके। अच्छी बात है अपील करना। और तीसरी बड़ी खबर, किसानों का दुख नहीं सुन रही है सरकार। जानते हैं तीनों बड़े अपडेट। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। चलिए देखते हैं खबर पूरी विस्तार से। मध्य प्रदेश में शुक्रवार को अर्थात आज 11 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट है। 12 सितंबर 2019 का अपडेट है। इन दिनों बादलों के कुल नौ कबीले आसमान में हैं। इनमें से चार मध्य प्रदेश के आसमान में गश्त कर रहे हैं। इन्हीं के कारण गुरुवार को भी लगातार बारिश होती रही। मौसम विशेषज्ञों ने अलर्ट जारी किया है कि शुक्रवार को इंदौर, भोपाल, उज्जैन, होशंगाबाद, खंडवा, खरगोन, झाबुआ, नरसिंहपुर, राजगढ़, विदिशा, छिंदवाड़ा में भारी बरसात होने की संभावना है। नौ कबीले में से चार मध्य प्रदेश के आसमान पर मंडरा रहे हैं। उन्हीं का असर है जो मध्य प्रदेश में भयंकर बारिश हो रही है सितंबर के महीने में, और उसी का असर है कि आज के दिन 11 जिलों में भारी बारिश हो सकती है। अब हम दूसरी बड़ी खबर पर बात करेंगे। सीएम कमलनाथ की अपील है केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी जी से कि चालान राशि पर पुनर्विचार करें। मंत्री जी, मोटर व्हीकल एक्ट में बहुत ज़्यादा चालान का चार्ज लगाया गया है, तो प्रदेश सरकार के मुख्यमंत्री ने परिवहन मंत्री से अपील की है कि चालान राशि का चार्ज कम करें ताकि जनता को चालान पेड करने में सहूलियत हो। मध्य प्रदेश के सीएम कमलनाथ ने केंद्र सरकार से अपील की है कि वो मोटर व्हीकल एक्ट 2019 में तय किए गए जुर्माना की राशि पर पुनर्विचार करें। सीएम कमलनाथ ने अपने बयान में लिखा है कि सड़क हादसों को रोकना और लोगों की जान की हिफाजत हम भी चाहते हैं, पर यह भी देखना चाहिए कि जुर्माना अव्यवहारिक ना हो। बिल्कुल सही बात है, लोगों की क्षमता के अनुरूप हो। भारी मंदी का दौर चल रहा है देश में, केंद्र सरकार जुर्माने की राशि पर पुनर्विचार करे और लोगों को राहत प्रदान करे। हम भी इसका अध्ययन करवा रहे हैं और अध्ययन के बाद ही प्रदेश में मोटर व्हीकल एक्ट जारी होगा। लेकिन प्रदेश में मोटर व्हीकल एक्ट जारी हो गया है, भोपाल में जुर्माना लिया गया है।
भोपाल में बाइक का चालान दस हज़ार पाँच सौ रुपये और बाइक सीज की गई है। 12 सितंबर 2019 का अपडेट। कमलनाथ सरकार ने भले ही मोटर व्हीकल एक्ट 2019 को मध्य प्रदेश में लागू न करने का ऐलान किया हो, परंतु यहाँ भी भारी भरकम चालान शुरू हो गए हैं। भोपाल में एक युवक पर दस हज़ार पाँच सौ रुपये का जुर्माना लगाया गया। इससे पहले पुलिस ने उसकी बाइक सीज कर ली। मोटर व्हीकल एक्ट में बहुत सारे नियम हैं। यदि आप उन नियमों का उल्लंघन करते हैं तो चार्जेबल आपसे चार्ज वसूला जाएगा और वह चार्ज बहुत ज़्यादा होगा जो जनता वहन नहीं कर सकती। फिर भी यह चार्ज वसूले जा रहे हैं। इसको लेकर के काफ़ी जगह खबरें भी आ रही थी कि चालान बहुत ज़्यादा हैं, चार्जेस बहुत ज़्यादा हैं और इस पर प्रदेश सरकार या फिर केंद्र सरकार सोचे तथा पुनर्विचार करे। लेकिन गुजरात सरकार में अभी क्या हुआ है, गुजरात के मुख्यमंत्री ने प्रदेश की जनता के लिए मोटर व्हीकल एक्ट 2019 पर आधा चार्ज कर दिया है। मतलब उन्होंने मोटर व्हीकल एक्ट में नए नियम के तहत प्रदेश सरकार उन चार्जों में अपने खजाने से राशि भरेगी, तो इससे प्रदेश की जनता को राहत मिलेगी। बहुत अच्छी बात है। वहीं पर तीसरी बड़ी खबर, किसानों का दुख नहीं सुन रही है सरकार। 12 अगस्त 2019 को खबर है। बालाघाट जिले से खबर आ रही, जनवरी में बेचा था धान, आज तक नहीं मिला भुगतान। बालाघाट विधानसभा चुनाव के दौरान अन्नदाता किसानों को बड़े बड़े सपने दिखाने वाली कांग्रेस सरकार अब किसानों का दुख दर्द नहीं बांट रही है। किसान लगातार अपनी मांगों को लेकर अधिकारियों के माध्यम से सरकार का ध्यानाकर्षण कर रहे हैं, लेकिन सरकार पर इसका कोई असर नहीं हो रहा है। किसानों को जय किसान कर्ज माफी योजना का अब तक लाभ नहीं मिला है, जिसके कारण अन्नदाता परेशान है। वहीं बैंक किसानों को कर्ज वापस करने का नोटिस थमा रही है, जबकि दूसरी तरफ जिन किसानों ने जनवरी माह में समर्थन मूल्य पर अपनी धान की फसल ऑफलाइन बेची थी, उन किसानों को आठ महीने बाद भी बोनस का भुगतान नहीं मिला है, जिससे किसान मानसिक और आर्थिक रूप से परेशान है। किसान इस समस्या को लेकर लगातार अधिकारियों को शिकायत और ज्ञापन सौंपकर शीघ्र ही भुगतान करने की मांग कर रहे हैं और लाजमी बात है, इस मांग पर अमल होना चाहिए। पठार अंचल की सेवा सहकारी समिति महकेपार में करीब पचपन किसानों का अब तक का समर्थन मूल्य पर ऑफलाइन धान की बिक्री का बोनस राशि नहीं दिया गया है। किसान लगातार समिति जाकर परेशान हो रहे हैं। जिन किसानों को बोनस नहीं मिला उनमें महकेपार के अलावा बड़वानी, कोसुम्बा, सुकली, देवरी ऐसे अनगिनत किसान हैं। और यह बालाघाट की खबर नहीं है, पूरे प्रदेश में यही हाल है। बाईस जनवरी के पूर्व समर्थन मूल्य पर धान बेचा, जिसका साढ़े तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल की दर से बोनस आज तक नहीं मिला है। इसलिए किसानों ने सरकार को आगाह किया है कि 20 सितंबर तक बोनस की राशि का भुगतान करे सरकार। किसानों ने कहा कि अगर इन आठ दिनों के भीतर भुगतान नहीं हुआ तो किसान सरकार के खिलाफ आवाज़ उठाएंगे। सरकार को इन सब बातों पर सोचना चाहिए, क्योंकि सरकार ने विधानसभा चुनाव के दौरान इन सब बातों को अपने वचन पत्र में लिखा है। तो इस प्रकार से तीन बड़ी खबरें थी, मानसून को लेकर के, नए मोटर व्हीकल एक्ट को लेकर के तथा किसान संबंधित बोनस राशि को लेकर के। यदि आपको तीनों जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।